हेलो चैम्प्स तो अभी अभी टू ट्वेल्व का प्री जजिंग खत्म हो चुका है दोस्तों एंड फ़र्स्ट कॉल आउट में कौन आया गेस करो तो दोस्तों yes no doubt first number पे आए शॉन क्लेरिडा जो कि डेड सेंटर में एंड काफ़ी हद तक दोस्तों वो ही ओलंपिया जीतने वाले नो डाउट बिकॉज़ उनके जैसा muscle maturity muscle cement and muscle का फ्लो किसी भी एथलीट में आपको दिखेगा नहीं। सेकेंडली दोस्तों आते हैं हमारे कमाल अलगरनी जो कि प्रूव करते हैं फिर एक बार age is just number second number पे एंजल एंड उसके बाद अहमद अशकनानी एक नया एथलीट है, उनका नाम है, उनका इंस्टा यूज़र नेम है ओलेक करके, उसके बाद कैरिट एंड उसके बाद कियॉन प्रोडिजी मतलब ये सात एथलीट दोस्तों आ चुके हैं फ़र्स्ट कॉल आउट में दोस्तों एंड काफ़ी सारे एथलीट ने कम्पीट किया था इस टाइम टू ट्वेल्व के अंदर। काफ़ी ज़्यादा तगड़ा लाइनअप था दोस्तों, मैंने ऑनलाइन देखा है सब कंपटीशन पर दोस्तों जो शॉन क्लैरिडा फिजिक कैरी करते हैं, इतना कम स्ट्रक्चर पे इतना ज़्यादा मसल मास उन्होंने ऐड ऑन करा है। एंड उसके बाद दोस्तों जो सारे लाइनअप में डोमिनेट करते सारे ही मसल्स को बैक को, आप ये प्रीजनिंग वाली फोटोज़ देख सकते हो, जिसमें कि शॉन क्लेरिडा अकेले ही टाइटल को ले जा रहे हैं। उसके बाद दोस्तों मैं बात करूंगा कमाल अलगरनी के एंड दोस्तों उनका मिड सेक्शन भी ओवरऑल क्रिस्पी लग रहा था। लेग्स उनके इतने ज़्यादा कम्पीट नहीं करते बाकी के सारे एथलीट को बिकॉज़ उनका एज दोस्तों 51 एज है एंड अब इस एज में वो कितना ज़्यादा लेग्स में साइज ऐड करेंगे। बट स्टिल दोस्तों जितना उनको करना था उन्होंने किया, उससे ज़्यादा किया बल्कि। एंड इस साल दोस्तों जो सबका दिल खुश करते वो है कियॉन प्रोडिजी बिकॉज़ उन्होंने फ़र्स्ट कॉल आउट में आके दिखा सबको, जैसे कि उनको लास्ट ईयर फोर्टीन पोजीशन मिली थी एंड इस टाइम वो डायरेक्टली आते हैं टॉप सेवन में। एंड मुझे लगता है काफ़ी हद तक उनको टॉप सिक्स या फिर सिक्स और सेवन प्लेस मिल सकती है बिकॉज़ उनको काफ़ी बाहर रखा गया था। और ये सारे ओवरऑल के फोटोज़ है, आप देख सकते हो कि शॉन क्लेरिडा किस तरीके से पोज को हिट कर रहे हैं। एंड ये बैक वाला पोज तो गाइस आपको देखना चाहिए डेफिनेटली। ओवरऑल जो ग्लूट्स, हैमस्ट्रिंग एंड जो उनका फ्रेम आता है वो एक मिनी रोनी कोलमन उनको जो कहते हैं वो उन्होंने प्रूव किया है फिर से एक बार। एंड ओवरऑल प्रोपोर्शन की बॉडी है तो मुझे लगता है टाइटल उनकी तरफ ही जाने वाला है। तो दोस्तों सुबह, कल सुबह साढ़े सात बजे मेंस ओपन का प्रीजजिंग लेके आऊँगा। So keep subscribing to my YouTube channel.